गुजरात के बड़ौदा शहर में कीर्ति मंदिर अभिव्यक्ति पर कथक दर्शन चैरिटेबल ट्रस्ट की ओर से इक्कीसवें पंडित सुंदरलाल गंगानी नृत्य महोत्सव का आयोजन किया गया है। ये दो दिवसीय नृत्य महोत्सव है जिसमें कई जाने माने कलाकारों की ओर से यहाँ पर प्रस्तुति दी जा रही है। आपको बता दें कि इस नृत्य महोत्सव में तबला वादक पंडित संजू सहाय को पंडित सुंदरलाल गंगानी चंद्रकला अवार्ड से भी सम्मानित किया गया है। कथक दर्शन चैरिटेबल ट्रस्ट की स्थापना साल उन्नीस सौ पंचानवे में कथक गुरु पंडित जगदीश गंगानी की ओर से की गई थी। इसके बाद लगातार इस परिवार की ओर से कथक दर्शन चैरिटेबल ट्रस्ट का संचालन किया जा रहा है और इसके जरिए पारंपरिक भारतीय नृत्य को जिंदा रखने की कोशिश भी की जा रही है। आपको बता दें कि दो दिवसीय इस कथक नृत्य महोत्सव में कई नामांकित कलाकार और साथ ही में स्थानिक कलाकारों की ओर से प्रस्तुतियां दी जा रही है। साथ ही में जो बनारस घराना के जाने माने तबला वादक पंडित संजू सहाय को भी यहाँ पर अवार्ड से सम्मानित किया गया था और दो दिवसीय नृत्य महोत्सव में कई पारंपरिक नृत्य और भारतीय संगीत और नृत्य से जुड़ी कई हस्तियों की उपस्थिति भी बड़ौदा शहर में दर्ज की गई।
कथक दर्शन चैरिटेबल ट्रस्ट वडोदरा की ओर से आज इक्कीसवां वार्षिक महोत्सव पंडित सुंदरलाल गंगानी महोत्सव आयोजन हो गया है। शुरुआत में हमने, जैसे कि पिछले साल हम लोगों ने एक नया कार्यक्रम शुरू किया है, अवार्ड देना। इस साल हमने पंडित संजू सहाय, जो बनारस घराने के खलीफा है, उनको सम्मानित किया पंडित सुंदरलाल गंगानी चंद्रकला सम्मान से। उसके बाद हम लोगों ने इंडियन आइडल में हमारे वडोदरा के दो बच्चे अपना बहुत अच्छी पहचान बनाई है, एक शिवन शिवम सिंह, अश्विनी सिंह और काव्य अली में, उनको भी हम लोगों ने अप्रिशिएट सम्मानित किया है। उसके बाद साथ हम लोगों ने कार्यक्रम की शुरुआत की, जो गणेश वंदना से प्रीति साठे दामले जी ने अपनी प्रस्तुति की और उसके बाद नडियाद के तपस तपसा एकेडमी श्रीमती नम्रता शाह जी ने अपने विद्यार्थियों द्वारा बहुत सुंदर प्रस्तुति की, जो पंडित सुंदरलाल गंगानी की लिरिक्स थे और म्यूजिक भी उनका ही था। और उसके बाद यंग मेस्ट्रो, कथक मेस्ट्रो श्री दुर्गेश गंगानी और श्री संजू सहाय जी, जो यू के से पधारे बनारस घराने के तब, तबला वादक, उनके बीच में अच्छा खास बहुत सुंदर लंबा जो कमियां हो गई है, उसके चाहत, उसके रसिक जनता कम हो गई है, उन सभी लोगों से अपील करूँ कि ये हमारी धरोहर है, इस पर थोड़ा सा ज़्यादा आप सपोर्ट दीजिए।
अब खबरों से लगातार अपडेट रहना हुआ आसान। brg news आपके मोबाइल स्क्रीन पर। आज ही brg news की mobile app Google Play Store और ऐप स्टोर से डाउनलोड करें और खबरों से लगातार जुड़े रहें।